Hello guys, welcome to studytime. आज हम करने वाले हैं 19 अप्रैल 2020 का Current Affairs. आज के The Hindu से जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ है एवं जो भी Current Affairs के क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे यहाँ कवर किए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और इसका PDF पाने के लिए आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। पहला क्वेश्चन है, विश्व धरोहर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो जो विश्व धरोहर दिवस है ये हर साल 18 अप्रैल को मनाया जाता है। याद रखिएगा 18 अप्रैल। जो इस बार की थीम रखी गई है वो है shared culture, shared heritage and shared responsibility, ठीक है। और इसको यूनेस्को द्वारा आयोजित किया जाता है। तो बात करते हैं यूनेस्को की। इसका फॉर्मेशन हुआ था 4 नवंबर 1946 को। हेडक्वार्टर इसका पेरिस में है और जो इसकी अभी हेड है वो ऑन्ड्रे आजोल जी हैं, ठीक है, ऑन्ड्रे आजोल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में स्थित भारतीय उच्चायोग ने वर्चुअल कोविड नाइन्टीन गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया है? तो ये जो वर्चुअली कोविड नाइन्टीन गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया है ये ब्रिटेन में किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा ब्रिटेन में। और जो Covid nineteen issues, challenges and way forward विषय पर इसमें चर्चा की गई है। फिक्की के सहयोग से इसे आयोजित किया गया है भारतीय उच्चायोग ब्रिटेन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सहारे ओरम जी का निधन हो गया है, यह कौन थे? तो जो सहारे ओरम जी थे ये एक नेता थे, आदिवासी नेता, और ये ओडिशा सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। तो इनका हाल ही में अभी निधन हो चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कृषि मंत्रालय ने कौन सी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है? तो जो मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई है कृषि जो मंत्रालय है उसमें जो कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर जी द्वारा, वो है किसान रथ। इसमें किसानों की जो फसल है, जो जल्दी ख़राब होने वाली फसल है, उनको कैसे जल्दी से जल्दी मंडी तक पहुंचाया जा सके, उसके ट्रांसपोर्टेशन के लिए ये किसान रथ ऐप लॉन्च किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एसएस कोरोना मोबाइल ऐप किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है दिल्ली द्वारा, ठीक है। दिल्ली ने एसएस कोरोना जो मोबाइल एप्लीकेशन है ये लॉन्च किया है। जो भी यहाँ पर हॉट स्पॉट वाले इलाके हैं वहाँ पर घर घर जाकर सर्वे करके और ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी जुटाकर उसमें अपने आंकड़े लोगों तक पहुँचाना, ये सारी चीज़ें इस ऐप में की गई हैं, जिससे पता चल सके कि हॉट स्पॉट वाले इलाकों में ऐसे और भी लोगों में लक्षण पाए जा रहे हैं या नहीं, जिससे कोरोना को जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जा सके। चलिए तो बात करते हैं दिल्ली की। तो यहाँ के सीएम हैं अरविंद केजरीवाल जी और जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो हैं अनिल बैजाल जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने होम डिलीवरी सुविधा प्रदान करने के लिए सी जी हाट की शुरुआत की है? तो जो सी जी हाट की शुरुआत की गई है ये छत्तीसगढ़ के द्वारा की गई है, ठीक है, याद रखिएगा छत्तीसगढ़। और छत्तीसगढ़ से इम्पॉर्टेंट जो भी क्वेश्चन बन सकते थे वो देखिए ये हैं कि यहाँ के सीएम कौन है, गवर्नर कौन है, राज्यसभा की कितनी सीट है, लोकसभा की कितनी सीट है। तो ये स्टैटिक के जो भी क्वेश्चन बन सकते थे वो यहाँ सारे दिए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मोबाइल ऐप ने तेरह दिन में सबसे ज़्यादा डाउनलोड होने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये ऐप है आरोग्य सेतु ऐप, ठीक है, जो प्रधानमंत्री जी ने भी बोला था कि इस ऐप को आप डाउनलोड करिए, इससे आप कोरोना से लड़ सकते हैं, पता चल जाएगा आपको कि आपके आसपास कोई कोरोना वाला व्यक्ति है या नहीं है, तुरंत ही ये अलर्ट मैसेज आपके ऐप पर सेंड कर देता है। तो ये है ऐप आरोग्य सेतु, जिसने तेरह ही दिन में विश्व रिकॉर्ड बना लिया है सबसे ज़्यादा डाउनलोड होने का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने 15 अप्रैल को अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो जो 15 अप्रैल को अपना स्थापना दिवस मनाया है ये हिमाचल प्रदेश ने मनाया है, ठीक है। कोई भी ऐसा फंक्शन नहीं किया गया वहाँ पर कोरोना की वजह से, बस ऐसे ही ऑफिशियली उसको मना लिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा 15 अप्रैल किसका हिम, अ, किसका होता है स्थापना दिवस? हिमाचल प्रदेश का। और हिमाचल प्रदेश से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन कुरीपुक्कल अभियान शुरू किया है? तो जो कोविड नाइन्टीन कुरीपुक्कल अभियान है ये शुरू किया गया है केरल के द्वारा, ठीक है। जिस इस अभियान में क्या है कि आप कोरोना के जितने भी नेगेटिव इम्पैक्ट हैं वो तो देख रहे हैं, सारी जगह से पता चल रहा है, हर न्यूज़ चैनल से पता चल रहा है, लेकिन कोरोना की वजह से जो पॉजिटिव इम्पैक्ट है हमारे नेचर पर, हमारे अर्थ पर, वो कोई भी नहीं बता रहा है। तो उसके लिए इस अभियान की शुरुआत की गई है कि कोरोना की वजह से हमारे अर्थ पर, हमारे नेचर पर, हमारे एनवायरनमेंट पर क्या-क्या पॉजिटिव प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी जानकारी दी जाएगी कि कोरोना की वजह से क्या-क्या अच्छा हुआ है हमारी लाइफ में, जैसे एनवायरनमेंट में कितना अच्छा सुधार हुआ है, प्रदूषण में कमी आई है, नदियाँ साफ़ हो गई हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो याद रखिएगा केरल।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने डाक कर्मचारियों को कितने लाख रुपए मुआवजा देने की घोषणा की है? तो सरकार ने बोला है कि जो भी डाक कर्मचारी हैं उनको 10 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा अगर कोरोना की वजह से उनकी मौत हो जाती है, उनको कोरोना हो जाता है, इस सब चीज़ों के लिए, ठीक है। तो ये मुआवजा 10 लाख रुपए जो भी डाक कर्मचारी हैं उनको दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन हो गए समाप्त। सो थैंक यू गाइस। चलिए बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। तो जो लास्ट वीडियो का क्वेश्चन था उसका आंसर है थाईलैंड। क्वेश्चन था कि हाल ही में अनक क्राकाटाऊ ज्वालामुखी विस्फोट कहाँ पर हुआ है? तो ये थाईलैंड में स्थित अनक क्राकाटाऊ ज्वालामुखी है, ठीक है। चलिए तो आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, हाल ही में किसे केयर रेटिंग का नया प्रबंध निदेशक बनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का आप कमेंट सेक्शन में दीजिए। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं कल नए सेशन के साथ।